सब्सक्राइब करें amina's kitchen को और बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, amina's kitchen में आप सबको खुश आमदीद। और आज जिस टॉपिक में मैं वीडियो बना रही हूँ वो वीडियो किचन के हवाले से बिल्कुल नहीं है। आप लोगों को थोड़ा सा इसका थीम देख के समझ आ गई होगी कि किस हवाले से है। तो चलिए बातें करते करने की बजाय वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और जो है ना, आप लोगों ने मुझे इंस्टा पे बहुत ज़्यादा मैसेजेस किए कि आप अपनी ज़ाती लाइफ के बारे में भी कोई वीडियो हमसे शेयर करें। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपको अपनी थोड़ी सी ज़ाती लाइफ के बारे में भी बताती चलूँ। अब हमारी आपकी दोस्ती काफ़ी अच्छी हो चुकी है, काफ़ी ज़्यादा फॉलोअर्स हो चुके हैं, तो क्यों ना मैं आपको अपनी लाइफ के बारे में कुछ चीज़ें बताऊँ। तो आ, मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को अपनी मैरिड लाइफ के बारे में थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करवाती हूँ। आज जिस टॉपिक में मैं वीडियो बना रही हूँ वो मेरी वेडिंग ड्रेसेस के बारे में है और मेरी शादी कब हुई थी सारा इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक लाजमी देखिएगा। और सेकेंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दीजिए। एक दफ़ा दुरूद इब्राहिमी पढ़ के हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है ना वो तोहफ़ा कर दीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम। तो आप लोगों को मैं बताती चलूँ कि मेरी जो शादी है वो 2016 में हुई थी। 23 दिसंबर को सर्दी थी बहुत उन डेज़ में, और 2016 में जो है ना मेरी शादी हुई थी। अब माशाल्लाह मेरा बेटा चार साल का हो गया है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है। तो उस टाइम के हवाले से जो ट्रेंड चल रहा था ना, उस हवाले से जो मैंने शादी के ड्रेसेस लिए थे, जो मेरे मेहंदी के, मायूं के और निकाह हुआ था मेरा सत्रह नवंबर को मेरा निकाह की डेट थी और शादी मेरी तेईस दिसंबर को आ, हुई थी। तो उसमें जो मैंने ड्रेसेस पहने थे मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो उसके साथ साथ छोटी छोटी जो स्टोरीज़ हैं जो मेरे शादी के ड्रेसेस के साथ वो भी आपके साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि अब जैसे ही बकरा ईद ख़त्म होगी, मुहर्रम सफ़र ख़त्म हो गया, तो रबी अव्वल में बहुत सारी शादियाँ आ जाती हैं। तो ये कुछ दो तीन मंथ मिल जाते हैं आपको थोड़ा सा शादी की तैयारी करने में, कुछ आइडियाज़, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, बहुत ख़ास जो है वो बताना है। तो मैंने सोचा कि मैं आपको क्यों ना मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ। तो ये जो आपको ड्रेस नज़र आ रहा है, white off white, creamy off white colour है, इसके ऊपर गोटे का काम हुआ हुआ है और इसके ऊपर ये तिल्ले का काम हुआ हुआ है। और इसका जो जो दुपट्टा है वो किरण उसके ऊपर लगी हुई है और ये इसके ऊपर गोटे के फूल लगाए गए हैं। ये मेरा निकाह का ड्रेस था। मुझे बहुत शौक़ था कि जब मेरी शादी हो तो जो मेरा निकाह का ड्रेस हो ना, वो जैसे पहले दुल्हनों के ड्रेस होते थे ना, ट्रेडिशनल से गोटे वाले काम वाले, जिस पे गोटे का प्रॉपर काम हैंडमेड होता था, तो ये मेरी अम्मी ने मेरा ड्रेस तैयार करवाया था, वही ये सूट मतलब लेके आई थी। और वैसे तो ये वाइट ऑफ वाइट सूट था, बहुत सिंपल सा ये सूट था, बरीज़े में ये था, लेकिन इस पे जो काम मेरी वालदा ने करवाया था वो ख़ुद अपने हाथों से किया। तो ये ड्रेस मुझे बहुत प्यारा है, जान से भी प्यारा है। तो ये ड्रेस जो है ना मैं हमेशा अपने बहुत ख़ास ड्रेसेस में रखती हूँ कि ये ड्रेस मेरे से कभी भी गुम ना हो और कभी भी कहीं ना जाए, मैं इसकी बहुत केयर करती हूँ। तो इस तरह ही मेरी अम्मी ने ना पूरे ड्रेस के ऊपर गोटे का काम किया था और गले के ऊपर तिल्ले का काम, मतलब रेडीमेड जो आपको पता है मार्केट में आजकल इजीली गले बने बनाए अवेलेबल हैं, वो लगाए थे। और ये जो किरण और ये जो है ना ये मेरी अम्मी ने खुद अपने हाथों से लगाई थी। और ये इसके ऊपर रेड कलर का जो प्रॉपर रेड जो दुल्हनों वाला कलर होता है वो करवाया था। तो ये तो बहुत जो है ना बहुत ही खूबसूरत ड्रेस तैयार हुआ था। इसके साथ मैंने गोल्डन जूता हील वाला पहना था, पायलें पहनी थी, फुल जो ट्रेडिशनल जो वो टिक्की वाली मेहंदी होती है ना वो वाली मेहंदी लगाई थी, नेल पॉलिश रेड कलर की, और पूरी जो पुराने टाइम की दुल्हनें ज़रा मॉडर्न टच में तैयार होती है ना उस तरह की मुझे अपनी जो है ना वो तस्वीरें देख के बड़ा वो जो अच्छा लगता है कि मैंने बहुत अच्छा सा जो है ना वो जो अपना जो निकाह का जो ड्रेस था वो मेरा बहुत अच्छा बन गया था। अब जो सेकंड जो मेरा ड्रेस है ना, ये ड्रेस, ये जो आपको दुपट्टा नज़र आ रहा है, ये दुपट्टा जनाब मेरी मदर इन लॉ का है। उनकी शादी के टाइम जो ड्रेसेस उनके बनाए गए थे ना, यानी कि मेरी जो सास हैं उनकी शादी उनकी फुफ्फो के घर हुई थी। तो अम्मी के जो ड्रेसेस हैं ना वो बहुत उस टाइम बहुत अच्छे काम करवाए गए थे, हैंडमेड काम। और उस टाइम आपको पता है बहुत ये ट्रेडिशनल ड्रेसेस तैयार किए जाते थे। कुछ हम, हमारी फैमिली जो है वो ज़िम्मेदार फैमिली से हम बिलोंग करते हैं, तो उसमें आपको पता है ये दुल्हनों के ड्रेसेस पे बहुत ज़्यादा ख़ास तवज्जो दी जाती है कि सारी औरतें वोटी को देखने आएंगी, वोटी बोला जाता है। तो इस हवाले से ना फिर अम्मी ने वो जो दुपट्टे थे कुछ कुछ ड्रेसेस उनके जो थे, जो उनके पहले के जो बड़े केयर से उन्होंने रखे हुए थे, आप देखें। मुझे इस इन ड्रेसेस की सबसे जो प्यारी बात लगती है वो ये लगती है कि इनका जो काम है आज भी वैसे का वैसा है, ख़राब नहीं हुआ, कपड़ा ख़राब नहीं हुआ। और इनका काम आप चेक करें, गोल्डन कलर भी अंदर तिल्ला ऐसा यूज़ किया गया कि अभी तक वो न्यू है। मतलब उनकी शादी को मैक्सिमम पैंतीस साल हो चुके होंगे, क्योंकि इतना टाइम तो मेरे ख़्याल से या इससे थोड़ा कम अरसा हुआ होगा, लेकिन अभी तक ये ड्रेस जो हैं वो बहुत प्यारे हैं। तो ये दुपट्टा और वो जो रेड दुपट्टा, ये दोनों दुपट्टे मेरे दिल के बहुत करीब हैं, दोनों को मैं बहुत केयर से रखती हूँ। और ये अम्मी ने जब उन मतलब मेरी शादी के ड्रेसेस, बरी के ड्रेसेस मुझे दिए थे ना, उसके साथ ही कुछ दुपट्टे थे वो भी दे दिए थे। एक येलो और फ़िरोज़ी कलर का दुपट्टा वो भी मैंने बहुत ख़ास रखा हुआ है। और मेरा मेरी ख्वाहिश है कि नेक्स्ट जब मैं कोई ड्रेस तैयार करवाऊँ तो उसके साथ मैं जो है ना वो ड्रेस बनवाऊँ।
तो इंशाल्लाह जो है ना मैं आपको वो दुपट्टे भी ज़रूर दिखाऊंगी निकाल के। बल्कि जो पार्ट टू है ना इस वीडियो का, जिसमें मेरे मेहंदी के और मायूं के ड्रेसेस जो है वो आ, मैं दिखाऊंगी, उसमें मैं आपको वो दिखाऊंगी। आज मैं आपको अपना निकाह का, बारात का और वलीमे का ड्रेस दिखा रही हूँ। तो अब मैं आपको अपना जो है ना वो बारात का ड्रेस दिखाती हूँ कि मेरा बारात का ड्रेस किस तरह का था। तो ये जो है ना ड्रेस, ये मेरा बारात का ड्रेस है। आप देख लें, ये बिल्कुल ये जो फ्रॉक बनी हुई है, पीछे से ये थोड़ा टेल स्टाइल में थी और इस तरह इसका लहंगा, लहंगे पे काम बहुत ज़्यादा नहीं था क्योंकि ना बहुत ज़्यादा लहंगे पे जो काम अगर हो जाता है ना तो वो बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है। आपको मैं थोड़ा क्लोज़ करके दिखाती हूँ। ये पर्पल कलर है, मजेंडा कलर जो होता है ना, डार्क प्लम कलर शेड में ये काम हुआ हुआ है। ब्लैक ब्लैक शेड पड़ती है, लेकिन बेसिकली ये प्लम कलर है। और अब ये इसका जो कलर था ना वो रेड था, प्योर रेड था, लेकिन कुछ देर आप गुजरने के साथ साथ ये कलर चेंज होके थोड़ा अब ये ना पिंकिश शेड में जा रहा है, क्योंकि आपको पता है ये कपड़े डाई किए जाते हैं, वाइट होता है कपड़ा प्योर का और ये ओरिजिनल प्योर के ऊपर काम किया गया है। लेकिन इसके साथ मैं आपको थोड़ा सा इसकी एक स्टोरी है वो सुनाती चलूँ जो आपके बहुत काम आने वाली है। ये इसका जो है ना वो पूरा जो ऊपर शर्ट है वो है, ये इस तरह इसका इसके ऊपर काम हुआ हुआ है सारा, ये भी प्लम कलर में काम हुआ हुआ है और इस तरह इसका ये हैवी है, काफ़ी हैवी है। इसके बैक साइड पे भी काम किया गया है इस तरह से, सारा हल्का हल्का सा बैक साइड पे काम है, लेकिन फ्रंट इसका बहुत हैवी था जो मेरे से बड़ी मुश्किल से कैरी किया गया था। और ये इसका दुपट्टा है जो कि बहुत खूबसूरत है। दुपट्टे पे भी इस तरह बॉर्डर पे, फ्रंट बॉर्डर पे बहुत हैवी काम था और जो बैक बॉर्डर था उस पर थोड़ा सा वो पट्टी स्टाइल में उन्होंने बनाया था। अब आपको मैं इसकी एक स्टोरी ये है कि जब मैंने ड्रेसेस लेने थे तो मैं लाहौर गई थी, वहाँ पे हमें किसी ने बताया था कि आप न्यू रीगा या अनारकली बाज़ार है या पिछड़ा बाज़ार है, जो जो मशहूर ट्रेंड बाज़ार हैं जहाँ पे ऐसे काम होते हैं, करवाए जाते हैं, वहाँ पे लिबर्टी मार्केट सारा हम लोग विज़िट किया। मुझे आज भी याद है हम फुल फैमिली गए थे शादी की शॉपिंग करने के लिए निकाह के कुछ दिन बाद। तो मेरे पास टाइम बहुत कम था क्योंकि नवंबर में मेरे सेवनटीन नवंबर में मेरा निकाह हुआ था और तेईस दिसंबर को शादी थी, तो एक माह बड़ी मुश्किल से था, तो उसमें ही तैयारी करनी थी। तो लहंगा जो सोचा था वो था कि हम बना बनाया ही लेंगे। तो लिबर्टी में मैं गई, वहाँ पे मुझे एक लहंगा पसंद आया जो कि दो लाख ढाई लाख के करीब था, बहुत खूबसूरत उस पर काम था। लेकिन मैंने सोचा कि इतना एक्सपेंसिव लहंगा लेने का कोई तुक नहीं बनता और फिर एक ट्रेंड बन जाता है, अगर एक सिस्टर ले रही है फिर बाकी सिस्टर्स भी कहती हैं हमने इससे भी एक्सपेंसिव लेना है। और फिर माँ बाप का भी थोड़ा सोचना होता है, हर चीज़ सोचनी पड़ती है शादी में, आपको पता है बजट का मैनेज करना पड़ता है। माँ बाप तो चाहते हैं बेटी को जितना अच्छा दें, जो कुछ दे सकते हैं दे दें, लेकिन बेटियों को भी एहसास करना चाहिए माँ बाप का। तो वो ड्रेस फिर हमने नहीं लिया, कुछ वो थोड़ा सा और तरह का ड्रेस था, हैवी था और कैरी करना बहुत मुश्किल था। तो जो मैंने ड्रेस पसंद किया, जो कि मैंने शादी के लिए लिया, वो मतलब तकरीबन एक लाख तक पड़ता था। अब उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम ये आ गई कि उसकी कुर्ती वाइट कलर की थी, ऑफ वाइट कलर की थी, और मेरा जो वलीमे का ड्रेस, मतलब हमारा ये है ट्रेंड है कि बारात का ड्रेस लड़की वाले लेते हैं और वलीमे का ड्रेस लड़के वाले तैयार करते हैं। अब जो वलीमे का ड्रेस था वो भी कुछ ऑफ वाइट शेड में थोड़ा डिस्कस किया गया था कि इस शेड में बनाया गया। तो मैंने कहा कि नहीं, मुझे इसके साथ रेड कुर्ती चाहिए, तो उन्होंने कहा हम आपको बना देंगे। अब हम उनको फ़ोन करते बार बार पूछते कि हमारा ड्रेस रेडी हो गया है, वो कहते हैं हाँ जी आपका ड्रेस बन गया है, इस डेट को मिल जाएगा। मेरे माइयों वाले दिन हम लोगों ने जाना था लेने के लिए और मेरे भाई और साथ मतलब उनके फ्रेंड लेने के लिए गए। जैसे ही वो ड्रेस लेने के लिए पहुँचे तो उधर से उन्होंने कहा कि, हालांकि वो नामी गिरामी दुकान थी, अगर मेरे पास उसका कार्ड पड़ा होता तो मैं आपको ज़रूर बताती कि इस तरह आप धोखे में ना आ जाएं, प्लीज़ अगर आप शादी कर रहे हैं, आपको ड्रेस चाहिए तो आप अपनी निगरानी में तैयार करवाएं प्रॉपर। अगर आप रेडीमेड लेना चाहते हैं तो रेडीमेड ले लें। अब किसी भी इनकी बातों में ना आए, ये सब झूठ बोलते हैं और आपको ऐसा फंसाएंगे। हमने पेमेंट हाफ़ पेमेंट कर चुके थे और हाफ़ पेमेंट हमारी अभी रहती थी, वो पेमेंट भी उन्होंने मतलब मुश्किल से दी, बल्कि कुछ दी कुछ नहीं दी और बहुत जो है ना प्रॉब्लम कर दी। फिर ये जो लहंगा है जो जो आप देख रहे हैं, अल्लाह ताला बस बेटियों के नसीब अच्छे करे, बस अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ करे। बस जो आपकी शादी का दिन का ड्रेस आपने पहनना होता है, जो आपके नसीब का होता है वो आप पहन ही लेते हैं। तो ये ड्रेस जो है ना किसी और शॉप पे बना बनाया पड़ा था, जैसे ही पड़ा था मतलब उसमें मुझे ये बाउंड्री वाला कलर अच्छा नहीं लगता था क्योंकि ये ब्लैक शेड में जाता था, हालांकि ये प्लम शेड है। मैं आपको क्लोज़ करके दिखाती हूँ, ये देखें ये प्लम शेड है, लेकिन मुझे थोड़ा होता था, मैं कहती थी फुल रेड में हो या कुछ और गोल्डन टाइप इस तरह की शेड हो तो, लेकिन जो मेरे नसीब में था मुझे पहनना बहुत अच्छा लगा, सबने बड़ी तारीफ़ की। अभी भी ये ट्रेंड में जा रहा है लहंगा, और जब भी मैं देखती हूँ शादी पे किसी <laughs> लड़कियों के पहने हुए तो मैं कहती हूँ ये मेरा लहंगे से मिलता जुलता ही है कुछ। तो अल्लाह ताला सबसे पहली बात होती है अल्लाह ताला बेटियों के नसीब अच्छे करे, जो भी पहने सब अच्छा ही लगता है दुल्हनों को, क्योंकि ज्वेलरी श्वेलरी मेकअप शेकअप में सब अच्छा ही लगता है। और लड़की तो बड़ी मासूम होती है, उसकी शादी हो रही होती है, उसको तो वो जो एक दिल में हो रही होती है ना कि उसकी शादी है, माँ बाप को छोड़ने का एक गम, बहन भाइयों से जुदाई का, एक घर से दूसरे घर और माहौल कैसा होगा, कैसे लोग होंगे, आपको पता है आजकल कितने रिश्तों के इश्यूज़ हैं, शादियाँ आउट ऑफ फैमिली में होती हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत शुक्र है, अल्लाह का बहुत एहसान है, अल्लाह का बहुत करम है कि जो भी होता है माँ बाप जो भी सोचते हैं बहुत अच्छा करने के लिए सोचते हैं, अच्छा ही होता है, सबके लिए आसानियाँ ही होती हैं। अल्लाह सब बेटियों के नसीब अच्छे करे। तो ये जी मेरा फाइनली ये ड्रेस जो था मेरा बारात का, वो आपको मैंने कहा का दिखा चुकी। और ये जो मेरा ड्रेस है ये बहुत प्यारा ड्रेस है, ये मेरा वलीमे का ड्रेस है और ये मेरे जो है ना फादर इन लॉ ने, मेरे हस्बैंड ने, मेरी सास ने, मदर ने, सब ने मिल के ख़रीदा था। इसके ऊपर देखें ये मैरून और गोल्डन और ऑफ वाइट क्रीमी शेड का काम है जो कि बहुत खूबसूरत है। इसके गले पे मैं आपको क्लोज़ करके, इसके गले पे ये देखें पूरा एक जो है ना कट वर्क का काम किया गया है, बहुत बारीकी में, बहुत ज़्यादा स्टोन, बड़े ही खूबसूरत अंदाज में। और इसके जो नीचे जो है ना वो पूरी एक ये बनाई गई है, बाउंड्री बनाई गई है, जिसके से इसकी लुक और भी ज़्यादा जो है ना वो खूबसूरत लगती है। बहुत मुझे ये ड्रेस पसंद है, लेकिन ये बहुत हैवी है और इसके साथ प्रॉपर गोल्ड का सेट था, झूमर था, टीका था, नोज़ पिन थी, चूड़ियाँ, पूरा प्रॉपर गोल्ड। उसके साथ भी मैंने जो है ना वो डायमंड का सेट पहना था और इसके साथ मैंने प्रॉपर गोल्ड का सेट पहना था। उस वक्त लहंगा क्योंकि हमारा ऑलरेडी मतलब बड़ी मुश्किल से मिला था, तो उस वक्त जो मुझे लगा तो मैंने वो फिर ड्रेस जो है ना वो पहन लिया, मतलब साथ मिलता था डायमंड का सेट तो मैंने वो पहन लिया। जो मैंने अपने लहंगे के साथ जो ड्रेस जो मैंने लहंगा पसंद किया था वो ख़रीदा था, वो ड्रेस जो है वो सेट वो मेरे काम नहीं आया क्योंकि वो उसके साथ वो मैरूनी शेड में था, वो प्रॉपर उसके साथ ख़रीदा गया था। तो फिर इसके साथ मैंने गोल्ड का प्रॉपर सेट जो है ना वो पहना था। तो इसके साथ ये इसका दुपट्टा है, दुपट्टा भी बहुत खूबसूरत है, इसके ऊपर भी इस तरह फुल काम हुआ हुआ था और आज भी इसका इतना ट्रेंड है। ये मैक्सी है और वो मेरा मतलब जो था बारात का वो मेरा लहंगा था, ये मेरी मैक्सी थी और मैं जो है निकाह का वो मेरा कमीज़ शलवार थी, साथ में ट्रेडिशनल दुपट्टा था जिस तरह दुल्हनों का पुराने टाइम पे होता, तो उसके साथ रेड चूड़ियाँ थी, सारा बिल्कुल इसी तरह। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरे ये जो ड्रेसेस हैं सारे वो बहुत पसंद आए होंगे और आप मुझे कमेंट में बताइएगा और मुझे ज़रूर आपने अच्छा सा फीडबैक देना है। फिर मैं आपके फीडबैक पे ही नेक्स्ट वीडियो जो है मेरी मायूं की और मेहंदी की और कुछ ड्रेसेस और मुझे जो अच्छे अच्छे लगे शादी वाले ड्रेसेस उसकी मैं वीडियो ज़रूर डालूँगी। अगर आप मुझे अच्छे फीडबैक देंगे, कमेंट देंगे, मेरी वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने दोस्तों के साथ। और मैंने अप-, अपना एक्सपीरियंस भी इसके साथ शेयर किया है कि मेरी शादी पे कुछ जो प्रॉब्लम जो ड्रेसेस के हवाले से आई, ताकि आप लोगों को उस हवाले से प्रॉब्लम ना आए। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। एंड पे एक दुआ के साथ मैं वीडियो को एंड करती हूँ कि अल्लाह ताला सब बेटियों के नसीब अच्छे करे, खुशियाँ दे, अगले घर में भी उनकी इज़्ज़त हो, उनको प्यार मिले। जिस तरह माँ बाप अपनी बेटियों को इज़्ज़त देते हैं, प्यार देते हैं, उनकी खुशियों के लिए दुआएं करते हैं, इस तरह सबके नसीब अल्लाह ताला बहुत अच्छे करे। अल्लाह ताला बेटियों का दुख किसी को नहीं ना दिखाए। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मेरे लिए भी दुआएं करें और मैं भी सबके लिए दुआ करती हूँ। अल्लाह हाफिज़।